Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों आज एक बहुत ही अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी रिलीज़ की गई है ओएमसी की तरफ से, यानी कि उड़ीसा माइनिंग कॉरपोरेशन की तरफ से परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त वैकेंसी निकाली गई है, जो कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. Mining यानी कि कोल माइनिंग आपने सुना हो ना, बिल्कुल उसी प्रकार की जॉब है। ये जॉब है आयरन माइनिंग, यानी कि यहाँ पर आयरन अयस्क की माइनिंग की जाती है, जिससे कोला कोयला निकाला जाता है खदान से, उसी प्रकार से यहाँ पर लोहा निकाला जाता है। उड़ीसा की बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है, बहुत बड़ा माइनिंग सेक्टर है ओएमसी। यहाँ पर परमानेंट जॉब्स के लिए ज़बरदस्त वैकेंसीज है। जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है मौका मत छोड़ना, क्योंकि माइनिंग सेक्टर में सैलरी ज़बरदस्त देती है यार। खास करके जितने भी पर्क्स हो गया, सुविधा हो गया, बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपको प्रोवाइड की जाती है। चलिए डिटेल में बात करते हैं कौन कौन से कैंडिडेट एलिजिबल हैं, किस किस ब्रांच के लिए वैकेंसी निकाली गई है और सैलरी कितनी मिलेगी, एलिजिबिलिटी कंडीशन, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रखा गया, सब कुछ ए टू जेड प्रोसेस बात करेंगे। वीडियोस को ध्यानपूर्वक देखना ताकि आपकी सारी डिटेल्स आपको क्लियर मिल जाए और आराम से ये जॉब आप अपने हाथ में कर पाएँ। स्टार्ट करते हैं वीडियोस को। आगे बढ़ने से पहले अगर आप अभी तक SUCCESS DILIP को सब्सक्राइब नहीं किए, जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि इसी तरह latest government job and private job की इन्फॉर्मेशन आपको बराबर मिलते रहे। साथ में टेलीग्राम चैनल वगैरह ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहाँ पर निरंतर अपडेट और नोटिफिकेशन आपको वही मिलेगी। सो गाइज ये है आपका official notification, advertisement recruitment executive in OMC limited. ये जो वैकेंसी ओएमसी है, OMC gold category and one of the largest state PSU in mining sector, यानी कि बहुत बड़ा पीएसयू है गाइस, स्टेट पीएसयू है और ओएमसी गोल्ड कैटेगरी में आता है। मतलब है तो ये आयरन माइनिंग की जाती है यहाँ पर, एक्सप्लोरेशन एरिया है, अंडरटेकिंग आप देख देख सकते हैं, mining and trading, iron chrome हो गया, बॉक्साइट हो गया, लिमिटॉन्स हो गया, या फिर अलग अलग लाइम स्टोन की यहाँ पर खदानें हैं, जिस डिपार्टमेंट से जो निकलती है वहाँ पर आपकी जॉब लगने वाली है। As a dynamic competent professional जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है उनके लिए एप्लीकेशन इनवाइट की गई है, ज़रूर अप्लाई करना, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी निकाली गई है यार। नेक्स्ट बात करें सबसे पहले पोस्ट की, यहाँ पर सीरियल नंबर डिस्कस करेंगे, name of the post, salary कितनी मिलने वाली है, उसके बाद इनिशियल बेसिक पे, इनिशियल मतलब जब आप ज्वाइनिंग करोगे ना तो उस टाइम आपकी सेल ज्वाइनिंग कितनी होगी salary, total number of post and category wise post. Vacancy सबसे पहले है सीनियर मैनेजर फॉर माइनिंग की, जो कि ई फोर ग्रेड में वैकेंसीज है। इसकी बेसिक पे होगी गाइस आपकी सड़सठ हज़ार सात सौ से लेकर दो लाख तक सैलरी प्रोवाइड की जाती है। लेवल तेरह की जॉब है यार, मान लो चौबीस लाख एल पी ए की जॉब है भैया, ये चौबीस लाख एल पी ए की जॉब समझ रहे हो, दो लाख पर मंथ, चौबीस लाख एल पी ए की जॉब है।
नेक्स्ट है आपका इनिशियल बेसिक पे इक्यानवे हज़ार एक सौ, इनिशियल बेसिक पे इक्यानवे हज़ार एक सौ है। Otherwise T A D H R A perk सारी चीज़ें लगा के यही आपकी डेढ़ लाख तक बन जाएगी। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट एक है, बट इसमें ज़्यादा पोस्ट नहीं है। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट है डिप्टी मैनेजर की फॉर माइनिंग ग्रेड में, इसमें भी सड़सठ हज़ार से लेकर दो लाख तक सैलरी, लेवल थ्री की जॉब। यहाँ पर आपको सड़सठ हज़ार सात सौ रुपये सैलरी मिलेगी इन हैंड। टोटल कितनी पोस्ट है? अट्ठाईस पोस्ट, ये कैटेगरी वाइज देख सकते हैं। नेक्स्ट है डिप्टी मैनेजर कंपनीज की रिक्रूटमेंट है, यहाँ पर भी लेवल थर्टीन की जॉब है। इसमें आपकी जो सैलरी मिलेगी वो सड़सठ हज़ार सात सौ, बट इसमें वैकेंसी ज़्यादा है। मोस्टली वैकेंसी किसमें निकाली गई है? डिप्टी मैनेजर्स में, जो कि माइनिंग ई ग्रेड टू में। ये तीस वैकेंसी टोटल रिलीज की गई है गाइस। वैकेंसीज के अनुसार जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं फॉर्म, वो फॉर्म भर के स्पीड पोस्ट के जरिए आपको कोरियर करनी होगी, जिसके लास्ट डेट है उन्नीस जनवरी 2024, यानी आपके पास आराम से अभी टाइम है। एप्लीकेशन कैसे सेंड करनी है सब कुछ मैं बता दूंगा। सीनियर ग्रेड वाइज जो कि मैं वैकेंसीज टोटल यहाँ पर बता चुका हूँ। कोई डाउट है वैकेंसी के अनुसार तो comment कर सकते हैं। अब चलिए प्रेफरेंस पोस्ट वाइज देखें तो सबसे पहले सीनियर मैनेजर की जो वैकेंसी है माइनिंग में, उसमें बी बी टेक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं माइनिंग इंजीनियरिंग वाले, प्लस फर्स्ट क्लास की M M C C certificate होना चाहिए। ये नॉर्मल सर्टिफिकेट है जो ज़रूरी है, बट ये हाईली एक्सपीरियंस पोस्ट चाहिए क्योंकि आपको पता है इसमें दो लाख तक सैलरी इक्यानवे हज़ार, यानी कि हाईली पोस्ट थी, एक पोस्ट थी इसमें, तो इसमें एक्सपीरियंस मांगी गई है आठ साल की, बट डजेंट मैटर, सब में एक्सपीरियंस नहीं है यार। नेक्स्ट रिक्रूटमेंट जो डिप्टी मैनेजर है ई ग्रेड वाले के लिए, ये वैकेंसी थी अट्ठाईस और यही वैकेंसी मायने रखती है जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है। इसमें कौन अप्लाई कर सकता है तो देखो diploma mining engineering with first class की एमएमसी सर्टिफिकेट, अदरवाइज आपने बी बीटेक कर रखी हो माइनिंग इंजीनियरिंग तो बेशक अप्लाई कर सकते हैं, बट इसमें सेकंड क्लास की एमएमसी सर्टिफिकेट भी है तो चलेगा। यानी कि डिप्लोमा और बीटेक यही वैकेंसी हमारे लिए ज़रूरी है क्योंकि ऑल इंडिया के लेवल के लिए और सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं विदाउट एनी एक्सपीरियंस। इक्कीस साल से लेकर अड़तीस साल के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। That is great opportunity. Diploma वालों, बीटेक वालों, बहुत कम आप सभी कैंडिडेट के लिए वैकेंसी निकलती है माइनिंग में, तो अभी निकाली गई है, मौका मत छोड़ना, बहुत अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है। नेक्स्ट है डिप्टी मैनेजर कंपनीज की, तो इसमें ग्रेजुएशन मांगी गई है, अगर आप कर रखें तो अप्लाई कर सकते हैं। मोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मोस्टली तीन ईयर्स की है। एक चीज़ गवर्नमेंट को समझनी चाहिए, मुझे ये ख़राब लगती है, जैसे कि मान लो कि ये ये जो कैंडिडेट है डिप्टी मैनेजर माइनिंग में, इनके लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है और एज कितनी रखी गई है इक्कीस साल से अड़तीस साल। यहाँ पर एक्सपीरियंस है तीस साल की, तीन साल की एज कितनी रखी है इक्कीस से अड़तीस साल। यहाँ पर आठ साल की एज कितनी रखी है इक्कीस से अच्छा चालीस साल जो भी हो। तो गाइस ये चीज़ इनको समझनी चाहिए, लोग कितना नहीं समझ पाते हैं कि एज क्यों नहीं एक्सटेंड करते हैं। अगर इनके पास तीन साल के एक्सपीरियंस है, अप्रॉक्सीमेटली ये चालीस होना चाहिए और ये कम से कम पैंतालीस होना चाहिए। काफ़ी आठ साल का एक्सपीरियंस लिया यार, इनको क्या लगता है कि मतलब बीस साल के बाद जॉब ले लेगा इंसान।
खुद तो साठ साल में जॉब लिया होगा जो पेपर बना रहा है। इस तरह से रिक्रूटमेंट देख के बहुत बुरा लगता है कि थोड़ा सा माइन माइनर नहीं है। अभी आरपीएफ का एज देखा जाए अठारह से पच्चीस साल है, मतलब हद है यार, ऐसा ऐसा करके रखा है रेलवे ने भी। ओके, डजेंट मैटर, ये सबसे बहुत गुस्सा आता है डिपार्टमेंट पे लेवल के, थोड़ा सा भी दिमाग यूज नहीं करता वो लोग। सिलेक्शन मेथोलॉजी आप देखो तो selection methodology basic career syllabus देखो, हायर रेलेवेंट एजुकेशन क्वालिफिकेशन उसके बेसिस पे, एक्सपीरियंस के बेसिस पे काफ़ी सारा चीज़ें हैं, बट सिलेबस बहुत ही मस्त रहेगी डिप्लोमा डिग्री वालों के लिए। ये इस फॉर्म है एप्लीकेशन फॉर रिक्रूटमेंट, ये फॉर्म आपको फिलअप करनी है और फिलअप करने के बाद जो मैंने आपको बताई है उसे सेंड करनी है उस जगह, यहाँ पे सेंड करनी है गाइस। ये पूरा एड्रेस है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये भी एड्रेस है, यहाँ पर एड्रेस मेंशन किया गया है ये पूरा पिन कोड के साथ, तो यहाँ पर आपको भेजनी होगी। और ध्यान रखना जो भी कैंडिडेट फॉर्म भेजने वाले हैं सब डॉक्यूमेंट्स अटैच करके भेजना, नहीं तो आपका फॉर्म डायरेक्टली रिजेक्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर सब चीज़ के बारे में बताया गया है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आपका लगेगा, टेंथ पास, डिप्लोमा जो भी आपने कर रखी हो, अदरवाइज फर्स्ट क्लास की एमएमसी सर्टिफिकेट, ये सब सारे चीज़ें अटैच करके सेंड करना, नहीं तो साफ साफ मेंशन किया गया है कि आपका रेगुलर जो डॉक्यूमेंट्स है, यानी कि जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस, अगर आप ओबीसी हैं तो ओबीसी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें आपके पास नहीं है, अगर आपने नहीं भेजी तो डायरेक्टली आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। क्योंकि उड़ीसा माइनिंग है गाइस, बहुत बड़ी डिपार्टमेंट है, तो थोड़ा ध्यान से फॉर्म फिलअप करें। अपॉर्चुनिटी अच्छी खासी है, कहीं ये ना हो कि मौका गंवा दो आप थोड़ा सा डिप्रेशन के चक्कर में। सारी लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद मिल जाएगी, ये फॉर्म की भी और नोटिफिकेशन की भी। कुछ भी डाउट है आपके मन में आप भेज comment कर सकते हैं। डेडलाइन याद रखना कि उन्नीस जनवरी तक आपके हाथ में, आप आराम से आपके पास कम से कम पंद्रह दिन का टाइम बचा है, सिर्फ पंद्रह दिन का, और पंद्रह दिन किसी भी फॉर्म भरने के लिए इनफ है। तो जाओ जाकर अप्लाई करो। कुछ डाउट है तो comment करके बताना। वीडियो इस पर लगी हो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना गाइस। और इसी तरह जॉब्स अपडेट पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, क्योंकि नोटिफिकेशन और फॉर्म दोनों आपको वहीं मिलेगी। ओके, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।